वाराणसी से राची जा रही आसनसोल पैसेंजर ट्रेंड में एक महिला ने बच्चे को जन्म दिया है सोमवार को आई यह वीडियो काफी कुछ बया कर रही है यह घटना तब हुई जब बनारस से चली ट्रेंड बिहार के कैमूर जिले में पहुँची रास्ते में उसे प्रसव का दर्द शुरू हुआ ट्रेंड के यात्रियों ने सहयोग किया और ट्रेंड में ही महिला ने स्वस्त बच्चे को जन्म दिया जन्म के बाद महिला की थोड़ी तबियत बिगड़ने लगी ट्रेंड में सवार यात्रियों ने इसकी सूचना भववा आर्पीअप को दी सूचना पाकर भववा रोड स्टेशन प्रबंधक और आर्पीअप वहां पहुँची महिला की तबियत खराब थी आर्पीअप सब इस्पेक्टर ने बताया कि उन्होंने यातियों की मदद से महिला को मोहनिया के अनुमंडल अस्पताल में भरती कराया वारान सी आसन सोल पैसेंजर इसमें एक महिला ने जो है नवजाद बच्चे को जनम दिया जिसके उप्चार है तो हम लोग इसको अस्पताल में लाए एसेस महोदे भी आए और आर्पीअप पूरा टीम रहा हम लोग आज योगा दिवस के दिन योगा करी रहे थे कि उसी दोरान सुत्रों से सूचना प्राप्त हुआ यात्रियों की मदद से इस महिला को फूष्पिटल में पहुचाया गया इसका यात्रा भूव हुआ जाए तुझी पता चलाएं आई रांची जाएगी इसके साथ में इसके ससुर भी है ससुर यहीं बढ़े हैं दो बच्चे हैं साथ मोनिया नूडला सुदाल में लाया है आप महिला की पहचान जहारखंड के राची के दिनेश लोहार की पतनी आर्तिदेवी के रूप में हिला के पती भी साथ में थे लेकिन भीड अधिक होने के कारण वह ट्रेन पकड़ नहीं पाए जात रहें रांची जाएं ट्रेन से किसे लेके साथ लेके जात रहें के के साथ लेके जात रहें कि कि वे रहें हो यह मतलक के पियंकड़ी में आ रांगे लेके पतों अबकर लेके नियुक्त रूपका दला अगिये तो रुकत रुकत आवल आफ्ड में प्च्या भल ब्लेभी ना फिर शट्रेन से पकड़कि जाना पड़ेंगा ने है ने में आपकी प्टोंका डिलेली महिला की पहले से एक चार साल की बच्ची आर्थी कुमारी और दूसरी पांच साल की बच्ची खुश्बू कुमारी है वहीं डॉक्टर्स ने बताया कि मा और बच्चा दोनों सुस्त है